हेलो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Kanhaiya Vishwakarma और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel technicalachievement and GK। दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक threadchart दिखाने वाला हूं और वो threadchart में मैं भूल नहीं बोल सकता हूं, भूल तो नहीं होगा, लेकिन जो व्यक्ति ये threadchart के हिसाब से गियर लगा रहा है ना, उसको गियर लगाने में प्रॉब्लम हो रहा है। तो मैं आप लोगों को आज ये बताने वाला हूं कि अगर इस तरह का मशीन आप लोग के पास में है और इस तरह का threadchart से आप लोग को प्रॉब्लम्स हो रही है गियर लगाने में, तो क्या उपाय कर सकते हैं हम लोग, इस वीडियो में हम लोग ये जानेंगे, ठीक है ना। तो कोई एक बंदा है, कोई एक व्यक्ति है जो व्हाट्सएप के जरिए मुझे, देखिए सबसे पहले ये जो एक threadchart है आप लोग को स्क्रीन में दिख रहा होगा, ये threadchart को उन्होंने भेजा है और उसके बाद लिख रहे हैं कि ये threadchart को वो जब इस गियर के हिसाब से लगा रहे हैं ना, ये थ्रेड काटने के लिए इस गियर को लगा रहे हैं, तो उनका एडजस्टमेंट नहीं हो रहा है, आपस में गियर टच नहीं हो रहा है, जिसके वजह से ना उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है। तो क्या करें कि गियर आपस में टच हो जाए, तो इस वीडियो में हम लोग उसी को चर्चा करने वाले हैं, उसको सॉर्ट आउट करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी न्यू विजिटर्स आए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो को लाइक करने से हमारा हौसला बढ़ता है और आप लोग का प्यार मिलता है। दूसरी बात है शेयर कीजिए, शेयर इसलिए कीजिए कि एजुकेशनल वीडियो है, हर किसी को मिलना चाहिए ये ज्ञान, ठीक है। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देख सकते हैं ये एक threadchart है, ठीक है, पहले मैं देख लेता हूं। ये एक threadchart है, threadchart आप लोग के स्क्रीन के साइड में दिख रहा होगा। threadchart में लिखा हुआ है threading chart for Seminorton lathe machine 2 TPI। इसका मतलब क्या है कि ये जो lathe machine है ये सेमी नॉर्टन है और इसका जो लीड स्क्रू है वो 2 टीपीआई है, ठीक है। क्वेश्चन क्या था इसका में, इनमें इनका क्वेश्चन था कि इनको जो गियर काटना है, वो थ्रेड काटना है, वो जो थ्रेड के हिसाब से इनका मैच नहीं हो पा रहा है गियर, ठीक है ना, थ्रेड के हिसाब से मैच नहीं हो पा रहा है। सपोज मैं आपको एक एग्जांपल दे करके बोलता हूं कि इनको जो है सोलह, एक इंच में 16 टीपीआई काटनी है, एक इंच में 16 टीपीआई काटनी है, तो ये थ्रेड के हिसाब से 16 टीपीआई का बन जा रहा है 20 180 का गियर। आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, अचानक से मैं 20 से बता दे रहा हूं ना, इसीलिए कंफ्यूज हो रहे होंगे, तो इसीलिए मैं इस व्यक्ति का क्वेश्चन को थोड़ा सा साइड करता हूं। सबसे पहले ये threadchart ही समझा देता हूं आप लोग को। देखिए ये जो threadchart है इसमें एक साइड में लिखा है विथ वर्थ थ्रेड, विथ वर्थ थ्रेड यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू टी, यानी कि हम लोग का ये इंच में है, ठीक है ना, ये हम लोग का इंच में है, थ्रेड पर इंच। विथ वर्थ यानी हम लोग का वो इंच में आता है 55 डिग्री में, ठीक है। उसके ठीक राइट साइड में आप लोग देख रहे होंगे उसमें लिखा हुआ है मैट्रिक थ्रेड। मैट्रिक थ्रेड हम लोग का 60 डिग्री में होता है, ठीक है। अब देखिए उसके नीचे में लिखा हुआ है एक साइड में गियर्स और उसके बगल में लिखा है थ्रेड पर इंच, ठीक है ना, यानी कि इधर का जो गियर और थ्रेड पर इंच, ये सारा गियर दिया है और ये जो जितना थ्रेड है ये गियर जो है इंच के थ्रेड के लिए दिया गया है। फिर इस साइड में आप देख सकते हैं कि गियर लिखा हुआ है, उसके बाद में एम एम पिच लिखा हुआ है, यानी कि इधर का जो गियर है वो एम एम के लिए लागू होता है, ठीक है। अब चलिए मैं एक एक या दो दो दोनों में से बता देता हूं कि एम एम के लिए किस तरह से आप सेट करेंगे और इंच के लिए किस तरह से सेट करेंगे। सपोज मुझे एक इंच में टू टीपीआई काटनी है तो मैं क्या करूंगा ना, ऊपर में लगाऊंगा एक सौ, ऊपर में लगाऊंगा बीस का गियर, बीच में 115 और नीचे में 40 का गियर। और जो है ए लीवर में जब काटूंगा तो वो टू टीपीआई कटेगा, और उसी को जब सी लीवर में काटूंगा तो एट टीपीआई कटेगा, और उसी को जब बी लीवर में काटूंगा सेम गियर में तो हम लोग का वो फोर टीपीआई कटेगा। समझ गए ना कि हम लोग का जो ए सी बी का लीवर होता है उसको भी चेंज करने से हम लोग का थ्रेड चेंज हो जाएगा, प्लस गियर भी मायने रखती है। चलिए बीस से भी एक बताता हूं। बीस से है, सपोज हम लोग को अभी मैं बी लीवर का ले लेता हूं, बी लीवर का ले लेता हूं कि मुझे सात टीपीआई काटनी है। सात टीपीआई काटने के लिए उसका सीधा लाइन में देखेंगे कितना कितना का गियर है, तो ऊपर में है बीस का गियर, बीच में सौ का गियर और नीचे में है सत्तर का गियर। ये बीस सौ सत्तर मतलब क्या होता है, यानी कि चक्के के पीछे जो हम लोग का लेथ का चक्का होता है ना, ऊपर साइड में ड्राइवर जो हम लोग करेगा वो है बीस का, बीच में यानी बीच में जो सौ का लिख रहा है वो क्या है, वो हम लोग का है आइडलर गियर, और नीचे में जो है वो है हम लोग का स्क्रू, यानी जो लीड स्क्रू के साथ में अटैच होता है, ठीक है ना। तो उसको जब हम लोग काटेंगे तो हम लोग का ए में, ए में कटेगा हम लोग का 3.5 टीपीआई, ठीक है ना, बी में कटेगा 14 टीपीआई, सॉरी सी में कटेगा 14 टीपीआई और बी में कटेगा 7 टीपीआई, ठीक है। समझ गए ना इतना दूर तक कि हम लोग का किस तरीका से ये सेट होता है, गियर सेट किस तरह से होता है ये समझ गए ना। ऊपर का गियर जो हम लोग का रहता है वो स्टड है, बीच का गियर जो पिन जो लिख रहा है ना वाइडलर गियर जो है, और स्क्रू यानी जो हम लोग का लीड स्क्रू में अटैच होता है, ठीक है। एमएम में भी ठीक उसी प्रकार से है। उसके बाद में मेन क्वेश्चन, वीडियो को मत छोड़िएगा क्योंकि मैं मेन क्वेश्चन अभी तक बताया नहीं हूं, ठीक है ना। मेन क्वेश्चन क्या है उनका कि ये गियर ही एडजस्ट नहीं हो रहा है, जो गियर दिया है ना वही एडजस्ट नहीं हो रहा, वो लग ही नहीं रहा है, ठीक है ना। ये मेन क्वेश्चन है, इसको मैं बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आप लोगों को थ्रेड चार्ट बता रहा हूं, इसलिए वीडियो को बढ़ा बढ़ा करके मत देखिए।
शुरू से देखेंगे एंड तक देखेंगे तो समझ में आएगा, वरना रोना पड़ जाएगा। ठीक है, उसके बाद में फिर कमेंट में लिखेंगे सर यहाँ से मुझे समझ में नहीं आया, तो वो आपकी गलती है। इसलिए वीडियो को पूरा देखिए और समझ समझ के देखिए, नहीं समझ में आता है तो दोबारा देखिए, फिर भी नहीं समझ में आता है तो मुझसे कांटेक्ट कीजिए। ठीक है, अब देखिए एक साइड में जो मैट्रिक्स साइड लिखा हुआ है ना, मैट्रिक्स थ्रेड, तो उसमें क्या है, उसमें देखिए हम लोग को एक थ्रेड पकड़ लेते हैं। सपोज यहाँ पर देखिए हम लोग पकड़ लेते हैं दो एम एम पीच का, दो एम एम पीच हम लोग का ए लीवर में है, ए लीवर में है ना। तो अभी हम लोग क्या करेंगे ना, इसमें स्टड में लिख रहा है बीस का गियर, यानी ऊपर में लग गया बीस का गियर, उसके बाद में 110 55 का गियर दिखा रहा है, ठीक है ना। तो ये आपका मायने, ये आपका डिपेंड करता है कि 110 का गियर में कौन सा थ्रेड कर रहा है या फिर 55 का गियर में, गियर में कौन सा थ्रेड कर रहा है। ये मायने कब करेगा, जब हम लोग का तीन गियर लगेगा तब ये मायने नहीं रखेगा, और अगर ये चार गियर लग रहा है ना तो ये दोनों गियर मायने रखते हैं, ठीक है ना। ये डिपेंड करता है मशीन के ऊपर में। अगर सपोज आपका केवल एक गियर लग रहा है 110 या 55 का, तो यहाँ पर आइडलर गियर है, ये डिपेंड नहीं करता है कि ये गियर कितना का लग रहा है या फिर ये क्यों लग रहा है एक गियर, ठीक है ना। लेकिन ये दोनों गियर यानी कि चार गियर अगर कंपाउंड में कट रहा है तो ये दोनों गियर मायने रखते हैं, हमेशा इस चीज को याद रखिएगा। तो ये दो गियर बीच के हो गए, और उसके बाद में 127 गियर, 127 गियर कहाँ लगेगा, ये 127 गियर लगेगा नीचे में लीड स्क्रू से अटैच होकर के। तो, तो आपका ए में कटेगा दो एम एम पीच, सी में कटेगा पॉइंट फाइव का पीच और बी में कटेगा एक एम एम का पीच। समझ गए ना, ठीक है। अब क्या है, कोई और एक पीच ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए और एक मैं पीच ले ले रहा हूँ, बी लीवर का ले लेता हूँ फोर एम एम का। तो फोर एम एम के लिए यहाँ पर जो गियर लगा हुआ है वो है चालीस नब्बे एक सौ सत्ताईस, ठीक है ना। ऊपर में चालीस का गियर, बीच में नब्बे का गियर और नीचे में एक सौ सत्ताईस का गियर, ठीक है। यानी कि ऊपर वाला जो गियर है हम लोग का चालीस का हो गया, बीच में नब्बे का हो गया और नीचे में एक सौ सत्ताईस का हो गया। तो अब आते हैं मेन क्वेश्चन पे। थ्रेड चार्ट तो आप लोग समझ गए हो ना, क्लियर है ना यहाँ तक। अगर अभी तक आप क्लियर नहीं है ना तो यहाँ से वीडियो को रिवाइंड करो, थ्रेड चार्ट को पहले समझो, क्योंकि थ्रेड चार्ट मैंने अच्छे ढंग से समझा दिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं मेन क्वेश्चन के ऊपर में, वरना वीडियो लंबा होता जाएगा ना। तो मेन क्वेश्चन जो इनका था कि ये गियर ही नहीं लग रहा है, ये तीन गियर जो दिया गया है ना, ये आपस में अटैच नहीं हो रहा है। कैसे नहीं अटैच हो रहा है, देखिए मैं आपको एक फोटो दिखाता हूँ। ये फोटो आप लोग देखिए, ये उन्होंने भेजा है कि इस तरह से अटैच नहीं हो रहा, और वो लिख करके भेजे हैं कि ये वाला गियर लगा दूं क्या इसके नीचे, तो नहीं, ये वाला गियर आपको ऐसे नहीं लगाना है। चलिए मैं वापस थ्रेड चार्ट पे आता हूं और आपको बताता हूं कि करना कैसे है। चलिए कोई भी एक थ्रेड पकड़ लेते हैं, जैसा कि उन्होंने पूछा कौन सा थ्रेड ना, सोलह टीपीआई का थ्रेड। देखिए सोलह टीपीआई का एक सी लीवर में दिखा रहा है ना, 2080 का गियर, मैंने उनको लिखा 2080 का लगाइए, लेकिन वो एडजस्ट नहीं हो रहा। तो क्या जरूरी है 2080 का ही लगाएं? बिल्कुल जरूरी है, लेकिन 20 और 80 जरूरी है, 100 जरूरी नहीं है। समझ रहे मेरे बात को, मैं क्या बोल रहा हूं, क्या बोल रहा हूं? 20 और 80 जरूरी है, 100 जरूरी नहीं है। मेरा कहने का मतलब यह हुआ कि बीच का जो गियर होता है ना, वो आइडलर गियर होता है, उसका रोल बस इतना ही है कि ड्राइवर को, ड्रिवन को बीच में अटैच करे। ड्राइवर को, ड्रिवन को जो बीच का गियर है वो अटैच करेगा, वरना उसका कोई रोल नहीं है, ठीक है ना। ये, ये लागू कहां होता है? जहां पर 3 गियर लगते हैं। लेकिन जहां पर 4 गियर लगते हैं कंपाउंड वाले में, वहां पर बीच वाले गियर का भी रोल होता है, 3 वाले में रोल नहीं होता है, क्योंकि बीच वाले, 3 वाले में बीच वाला का केवल रोल होता है अटैच करने का, ठीक है। तो यहां पर आप 100 के जगह आप एक सौ, अ, बोल सकते हैं 110 का भी गियर लगा सकते हैं, ठीक है ना, 115 का भी गियर लगा सकते हैं, एक सौ, अगर 120 का गियर अवेलेबल है तो उसको भी लगा सकते हैं। कहने का मतलब कोई भी गियर जो आपका एडजस्ट हो जाए, ठीक है। और वरना आप यहां पर compoundgear लगाए, ये जरूरी नहीं कि इसमें compoundgear नहीं लगेगा, 100% लगेगा। ये वाले लीवर में आपका 4 गियर आराम से लगेगा। तो अगर आपके पास में ऐसा मशीन है जहां पर आपका बीच वाला गियर से नीचे वाला लीवर टच नहीं हो रहा है, तो वहां पर आप बीच वाले गियर को चेंज कीजिए, ऊपर वाला चेंज नहीं होगा और नीचे वाला चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। ऊपर वाला चेंज नहीं होगा और नीचे वाला चेंज नहीं होगा, बीच वाला चेंज हो जाएगा। बीच वाला चेंज हो सकता है कब? कब? जहां पर केवल 3 गियर लगेंगे वहां पर ही आप बीच वाला चेंज कर सकते हैं। जहां पर 4 गियर यानी compoundgear लगेगा, सिंपल में नहीं होगा, सिंपल में आप चेंज कर सकते हैं, कंपाउंड में आप चेंज नहीं कर सकते। कंपाउंड में आपको कैलकुलेशन के जरिए चेंज करना पड़ेगा। अब जैसे कि इनको 16 टीपीआई काटने में प्रॉब्लम आ रहा है, तो यहां पर ये क्या करेंगे, यहां पर ये 110 का गियर, ठीक है ना, 105 का गियर, 115 का गियर यहां पर बीच में लगा करके अटैच कर सकते हैं। सपोज इतना भी लगाने से नहीं हो रहा है, सपोज अगर 110, 115 का भी गियर लगा रहे हैं तो नहीं हो रहा है, तो इनको करना क्या है, इसको कंपाउंड में विभक्त कर देना है, यानी कि इनको इनका 4 गियर लगा देना है, 4 गियर कैलकुलेशन करके निकाल देना है और लगा देना है। अगर मैं अभी 4 गियर आप लोग को अभी निकाल के बताऊंगा तो वीडियो और भी ज्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है ना। इसलिए इसको मैं, अगर आप लोग को एक्चुअली इसका जानकारी चाहिए तो आप लोग पूछिए मुझसे, मैं बताऊंगा। आप लोग कमेंट कीजिए, Facebook page है मेरा, उस पर पूछ सकते हैं आप लोग, इंस्टाग्राम है उस पर पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो आप बिल्कुल आप मेरे सोशल नेटवर्किंग साइट पे जाकर के ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कमेंट में भी पूछ सकते हैं, मैं आपको इसका आंसर compoundgear के जरिए जरूर बताऊंगा। और बहुत अच्छा लगा। I think ये वीडियो आप लोगों को कुछ समझ में जरूर आया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे जरूर पूछिए, मैं इसका आंसर आप लोगों को जरूर दूंगा। तो जो भी न्यू विजिटर्स आए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए न्यू अपडेट्स के लिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।